कोमल की शादी हुए कई साल गुजर गए। समझदार पति और दो प्यारे बच्चे होते हुए भी मन में खालीपन का एहसास होता। जब कोमल किसी बात से दुखी होती तो उसके मन के कोने में रोहित उतर आता। दो चार दिन की मुलाकातें हुई होगी, उससे क्या फर्क पड़ता है, दिल को मचलने को इतना ही काफी है। पंद्रह साल की अल्हड़ उम्र में रोहित से टकराकर उसका दुनिया देखने का नजरिया ही बदल गया। फूल, पत्ती, तितलियां अचानक से सभी के रंग चटक हो उठे। सा, सारे गाने रुमानी और नज़ारे हसीन लगने लगे। उस दिन कोमल अपनी सहेली सुधा के गेट पर पहुंची थी कि वो मोटरसाइकिल पर सवार हो पहुंचा और उससे पूरा गेट खोलने का इशारा करने लगा, जिससे वह अपनी बाइक अंदर ले जा सके। गोरा रंग, काली पैंट, ब्लू शर्ट और काले चश्मे में गजब ढा रहा था। बाइक रोककर उसने अपने घुंघराले बालों को हाथों से पीछे को संवारा और गेट के पूरा खुलने का इंतजार करने लगा। उसके आकर्षक व्यक्तित्व से प्रभावित हो वो भी गेट पर खड़ी रही हो खड़ी हो गई थी। फिर दोबारा मुलाकात सुधा के बड़े भाई की शादी में हुई। राहुल के साथ रात भर जागकर एक दूसरे की पसंद नापसंद जानते रहे। तीसरी मुलाकात होली के रंगों के बीच हुई। दोनों ने एक दूसरे को प्रेम में भीगे रंगों से सराबोर कर दिया और चौथी मुलाकात जब राहुल और सुधा के भाई राजू दोनों कंपटीशन की तैयारी के लिए शहर छोड़कर जा रहे थे तो वो सुधा की पड़ोसन ही थी। जब मौका मिलता अपनी खिड़की से उसके घर की ओर टकटकी लगाए राहुल का इंतजार करती। एक दो साल गुजर गए ख्वाबों ख्यालों में। राहुल अपनी कोचिंग में व्यस्त था और कोमल अपने प्यार में गुम थी। इधर कोमल के लिए रिश्ते आने लगे। लैंड लाइन फोन का जमाना था और उसके पास कोई नंबर नहीं था जिससे मिलाकर वो राहुल का मन टटोल ले। इंतजार करे भी तो किस भरोसे पर। उसने कोई संदेश भी न भिजवाया। काश वो सुधा के घर ही फोन कर अपनी कुशल बता देता। आखिर वो डोली में बैठ शहर से विदा हो गई। गृहस्थी की शुरुआत शुरुआत में जब पति छेड़ते, कोई प्रेमी तो नहीं छोड़ आई जो इतना उदास रहती हो। वो सकपका जाती मानो चोरी पकड़ी गई हो। डर कर कभी अपनी सहेली से भी उसका हालचाल न पूछ पाई। शहर शहर पति के संग तबादले में घूमती, कभी किसी पर्यटन स्थल पर उससे मिलती, कद काठी को देख हिचुक जाती। सोचती रहती राहुल अचानक से सामने आ जाएगा तो वह उसका परिचय कैसे देगी। समय तेजी से गुजरता गया। बच्चे घर से दूर चले गए, पति अपनी नौकरी में व्यस्त हो गए। खाली समय के साथ पुराना समय हर समय आंखों के सामने उभर आता। आज जब चारों तरफ प्रेम विवाह की स्वीकृति सुनाई दे रही है तब उसके मन में रोहित के वर्तमान को जानने की उत्सुकता बढ़ती जा रही है। मन के खालीपन में वो नाम जब तब उतर आता है। सुधा से तो वो आज भी इस विषय में चर्चा नहीं कर सकती। उसे कोई और जरिया तलाशना होगा। कोमल को उस उपाय सूझा। उसने फेसबुक का सहारा लिया। सुधा की फ्रेंड लिस्ट में रोहित मिल गया। उसने तुरंत उसकी प्रोफाइल को खोलकर देखा। रोहित की खूबसूरत पत्नी उसके गले में बाहें डाले हुए खड़ी थी। उसने मोबाइल स्क्रीन को स्क्रॉल किया। ओह, इसके बच्चे भी हैं, वो बुदबुदाई। वापस स्क्रीन स्क्रॉल कर उसकी पत्नी को घूर घूर कर देखने लगी और बोली, इतनी खूबसूरत पत्नी है इसकी। रोहित तो मुझे भूलकर भी याद नहीं करता होगा। फिर निराश होकर फोन रख कर बैठ गई। उसके हृदय में रीतापन पैर फैसाल कर फैलाकर पसर गया। उधर रोहित अपनी प्रोफाइल खोलकर बोला, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी झलक देखने के लिए फेसबुक ज्वाइन किया था। तुम्हारा परिवार देखकर तसल्ली हो गई थी, मगर तुम्हारी फ्रेंड रिक्वेस्ट का आज भी इंतज़ार है। मेरे मन में आज भी वो एहसास जिंदा है जो पहली मुलाकात में जागी थी। दोस्तों, आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब।